हेलो माय यूट्यूब फैमिली, अगर आप एक नॉनस्टिक लेना चाह रहे हैं तो ये आपके किचन के लिए एकदम सही nonstick cookware set है। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा।
आज मैं लेके आई हूँ prestige के non stick omega deluxe granite set. हाँ जी, ये वाला एक ऐसा ग्रेनाइट nonstick set है जो हमें थ्री पीस के साथ मिलता है और इसका जो नॉन स्टिक होता है बाकी नॉन स्टिक से अलग होता है। पहले इसके कढ़ाई के बात करते हैं, जो इसमें आपको कढ़ाई मिलती है टू फोर्टी एम एम की। ये जो कढ़ाई है जनरली यूज़ हो सकता है टू टू फोर पीपल के फूड प्रिपरेशन के लिए। ये होती है एक गैस इंडक्शन कंपेटेबल। इसमें क्या होता है, ये पीछे की तरफ जो प्लेट होती है ना, उसमें आपकी इंडक्शन गैस सब पे चल जाती है। आप बात करते हैं इसकी कोटिंग की। ये होती है फाइव लेयर कोटिंग में। आ, उसके बाद हम बात करते हैं इसकी जो कोटिंग होती है पूरी तरीके से नॉन स्टिक होती है और एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ मिल जाती है कि कंपनी कहती है आप इसमें स्टील के स्पेकुला चला सकते हैं। फिर बात करते हैं इसकी फ्राई पैन की। फ्राई फ्राई पैन जो होता है वो भी टू फोर्टी एम एम का मिलता है आपको, जो कि ग्रेनाइट फिनिश्ड के साथ ही है। इसमें आपको ध्यान रखनी है कि जितनी भी चीज़ें आप फर्स्ट कुकिंग में प्रिपेयर करते हैं तो वो उसके लिए ये यूटेंसिल बहुत परफेक्ट होता है। आप बात करते हैं लीड की। आ, इसमें जो है पूरे तफन ग्लास की आ, मिलती है लीड, टूटेगी नहीं आपकी। साथ ही साथ बात करते हैं साइड में आपको स्टील सपोर्ट के साथ मिलती है। यहाँ पे स्टे कूल हैंडल होता है, जो पीछे स्क्रू होता है जो आप टाइट भी कर सकते हैं। ये जो लीड है फ्राई पैन में भी लगेगी और ये कढ़ाई में भी लगती है। तो <laughs> ये एक तरीके से आपके लिए बहुत अच्छा होता है और एक लीड ही आप कढ़ाई में भी यूज़ कर सकते हो और फ्राई पैन में भी यूज़ कर सकते हो। अब हम बात करते हैं इसकी तीसरी यूटेंसिल की, जो कि तवा। तवा जो है ये ये भी ग्रेनाइट फिनिश्ड में आता है। ग्रेनाइट फिनिश्ड का जो तवा होता है ये नॉनस्टिक की तरह ही पूरी तरीके से काम करेगा। बात कर लेते हैं इसमें हम क्या-क्या प्रिपेयर कर सकते हैं। इसमें आप डोसा, सिल्ला, ऑमलेट बना सकते हैं। अगर आपको रोटी बनानी है तो रोटी कभी भी नॉनस्टिक तवा में रोटी ना बनाइए, जिसकी वजह से ये ओवर हीट हो जाएगा। साथ ही साथ ओवर हीट होने के साथ ये डिफॉर्म भी हो सकता है और इसमें हीट बहुत कम लगती है। कभी भी आप नॉनस्टिक यूज़ करते हैं तो उसको आपको प्री हीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब भी आपका मटेरियल रेडी हो, साथ साथ गैस ऑन करिए और साथ साथ ही नॉनस्टिक हीट हो जाता है और साथ साथ ही आप फूड प्रिपेयर कर सकते हैं।
सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी, nonstickcookware set जो है वो गरम गरम पानी में रखना नहीं है। मैं इजी बता देती हूँ, जैसे गरम तवा है और फट से आप ठंडे पानी में डाल दिया तो ये गलती कभी करिएगा नहीं, इससे नॉन स्टिक ख़राब हो जाता है। और एक बात, नॉन स्टिक यूज़ करते टाइम कोई भी खाना जैसे सब्जी हो आप स्टोर करके फ्रिज में रखना नहीं है, किसी और सर्विंग बाउल में आपको निकल के रख दीजिए। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा। अब मैं इसके प्राइस के बारे में बात करती हूँ। इसका एमआरपी जो है वो three thousand six hundred eighty rupees का है। मैंने ये ऑफ़र में अमेज़न से 2300 में लिया था। आप लोग भी ये आराम से ख़रीद सकते हैं एंड daily basis में ये यूज़ कर सकते हैं। मैंने 3 इयर्स यूज़ करने के बाद आप लोगों के साथ ये रिव्यू लेके आई हूँ। आप लोग आराम से बिना डरे आप लोग ये 3 पीस का nonstick cookware set आराम से यूज़ करिए और daily basis में आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो बस आज का यही मेरा प्रोडक्ट रिव्यू था, जो मैंने यूज़ किया, यूज़ करने के बाद ही आप लोगों के साथ रिव्यू share किया। तो आप लोग ज़रूर ये आराम से ख़रीद सकते हैं। मैं लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज़रूर ख़रीद लीजिए और ज़रूर यूज़ करके हमको बताइए कैसा है। और प्लीज़ वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।